नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक करने के लिए रिक्वेस्ट भेजने के बाद अगर आपके साथ ऐसे सेम प्रॉब्लम होता है जैसे कि आपको यहां पर साइड में दिखाई दे रहा है, अगर आपके साथ ऐसे सेम प्रॉब्लम होता है, आपके जो पैन कार्ड है आधार कार्ड के साथ लिंक नहीं होगा, तो अगर अभी हाल फिलहाल में अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक करने के लिए रिक्वेस्ट भेजा है तो इस वाले वीडियो को देखने के बाद आपको यहाँ पर डिटेल्स में पता चल जाएगा। उससे पहले आपको यहाँ पर एक बार चेक कर लेना है अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक करने के लिए जो भी आपने रिक्वेस्ट भेजा था, क्या आपके पैन कार्ड यहाँ पर आधार कार्ड के साथ लिंक हुआ है या नहीं हुआ है। अगर आपके पैन कार्ड आधार कार्ड के साथ लिंक नहीं होता, इसी तरीके से प्रॉब्लम आता है, आपको यहाँ पर एक्चुअली में करना क्या है इस वाले वीडियो में मैंने यहाँ पर आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ, जो कि आपके पैन कार्ड आधार कार्ड के साथ लिंक हो जाए। पहले मैंने यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ, ओपन करके मैंने यहाँ पर आपको डिटेल्स में बता देता हूँ। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
तो आपको भी इसी तरीके से चेक कर लेना है। सबसे पहले आपको क्या करना है, इनकम टैक्स के साइड में आ जाना है। अगर आप डायरेक्ट इस वाले पेज पर आने चाहते हो, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आप इस पेज पर आ सकते हो। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है लिंक आधार स्टेटस, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपके पास इसी तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपने जो भी पैन नंबर है वो पैन नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है आधार नंबर, तो आपको क्या करना है, आपने जो भी आधार नंबर है वो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। अब Aadhaar number PAN number fill करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है व्यू लिंक आधार स्टेटस, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपके पास इसी तरीके से प्रॉब्लम दिखाई देता है जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसी वजह से मैंने बता रहा हूँ, अगर आपने पैन कार्ड आधार कार्ड के साथ लिंक करने के लिए अप्लाई किया है, रिक्वेस्ट भेजा है, तो आपको यहाँ पर इसी तरीके से एक बार चेक कर लेना है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या बताया जा रहा है वो ध्यान से आपको यहाँ पर समझना बहुत जरूरी है। PAN Aadhaar linking has failed due to DOB mismatch. DOB बोले तो डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर आपके डेट ऑफ बर्थ भी मिसमैच हो सकता है, आपके नाम भी मिसमैच हो सकता है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ लिंक करने के लिए रिक्वेस्ट भेजने से पहले क्या आपके पैन कार्ड में जो भी पर्सनल डिटेल्स है आधार कार्ड में वही पर्सनल डिटेल्स है या नहीं है। अगर आपके पर्सनल डिटेल्स इसी तरीके से मिसमैच होगा, आपके यहाँ पर पैन कार्ड आधार कार्ड के साथ लिंक नहीं हो पाएगा। तो मैंने इस वजह से यहाँ पर बता रहा हूँ आपको यहाँ पर एक्चुअली में क्या करना है। यहाँ पर आपको दो लिंक दिखाई देगा। अगर आप पैन कार्ड में करेक्शन करने चाहते हो, जैसे कि इस केस में डेट ऑफ बर्थ मिसमैच है, तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपको सही करने पड़ेगा। यहाँ पर आप पैन कार्ड में भी कर सकते हो, नहीं तो आधार कार्ड में भी यहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ सही कर सकते हो। दोनों लिंक आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आप पैन कार्ड में यहाँ पर डिटेल सही करने चाहते हो तो इस वाले लिंक के ऊपर क्लिक करना है। अगर आप चाहते हो आधार कार्ड में डिटेल सही करना है तो आपको क्या करना है, इस वाले लिंक के ऊपर क्लिक करना है। लेकिन मैंने यहाँ पर आपको बता देता हूँ, न्यू अपडेट आ चुका है, आधार कार्ड में ऑनलाइन आप कुछ भी करेक्शन नहीं कर सकते हो। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, अगर आप आधार कार्ड में करेक्शन करने चाहते हो आधार सेंटर में जाके आपको यहाँ पर करेक्शन करना है। अगर आप पैन कार्ड में कुछ भी करेक्शन करने चाहते हो ऑनलाइन कर सकते हो। मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ कैसे आपको यहाँ पर नाम सही करना है, डेट ऑफ बर्थ सही करना है, जेंडर सही करना है, सारे डिटेल्स मैंने एक एक चीज के ऊपर वीडियो बना रखा हूँ। अगर आप पैन कार्ड में करेक्शन करने चाहते हो इस वाले वीडियो के नीचे मैंने लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करके अपने पैन कार्ड में पहले करेक्शन कर लेना है। अगर आपने पेमेंट कर दिया कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको क्या करना है, जैसे आपके पैन कार्ड में डिटेल सही हो जाएगा, मतलब आधार कार्ड में जो भी डिटेल्स है पैन कार्ड में यहाँ पर जैसे सही डिटेल्स हो जाएगा, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो लिंक दिखाई दे रहा है इसी लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, अगर आपके साथ ऐसे सेम प्रॉब्लम होता है पहले आपको करेक्शन करवा लेना है। मैंने यहाँ पर करेक्शन करवा चुका हूँ, जैसे करेक्शन हो जाएगा इस वाले लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट अपने जो पैन नंबर है वही आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है आधार नंबर, तो अपने आधार नंबर आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है वैलिड, वैलिड के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट हमने जो हजार रुपए के फाइन भरा था उसका चालान नंबर, डेट, सारे कुछ आपको यहाँ पर दिखाई देगा। नेक्स्ट आपको क्या करना है, यहाँ पर दिखाई दे रहा है कंटिन्यू, तो हमें क्या करना है, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट हमारे आधार कार्ड में जो भी नाम है वही नाम हमें यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दो चेक बॉक्स दिखाई दे रहा है, दोनों चेक बॉक्स के ऊपर आप क्लिक कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है लिंक आधार, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट अपने मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, आपको यहाँ पर ओटीपी फिल करना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ पर वैलिड दिखाई दे रहा है, वैलिड के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट हमारे जो पैन कार्ड है आधार कार्ड के साथ लिंक करने के लिए रिक्वेस्ट जा चुका है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, एक से दो दिन बाद दोबारा हमें यहाँ पर चेक करना है आधार कार्ड पैन कार्ड के साथ लिंक हुआ है या नहीं हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पर ओके दिखाई दे रहा है, ओके में क्लिक कर देना है। अब मैंने यहाँ पर दोबारा इनकम टैक्स के साइड में आ चुका हूँ, तो हमें क्या करना है, दोबारा चेक करना है। चेक करने के लिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है लिंक आधार स्टेटस, इसी के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट यहाँ पर अपने पैन नंबर फिल करना है। नेक्स्ट अपने आधार नंबर यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट यहाँ पर दिखाई दे रहा है व्यू लिंक आधार स्टेटस, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देख सकते हो हमारे जो पैन कार्ड है आधार कार्ड के साथ कंप्लीट यहाँ पर लिंक हो चुका है, मतलब यहाँ पर ऑलरेडी लिंक दिखाई दे रहा है। तो अगर आपके साथ भी ऐसे सेम प्रॉब्लम है, ये सारे प्रोसेस को आपको यहाँ पर फॉलो करना है, उसके बाद आपके पैन कार्ड आधार कार्ड के साथ लिंक होगा, नहीं तो आपके पैन कार्ड आधार कार्ड के साथ लिंक नहीं होगा। ये सारी चीज आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। दोस्तों ये था छोटा जानकारी, जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा लाइक Share Comment करना बिल्कुल ना भूले।